साहस सरोकार।
नमस्कार, आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, मैं हूं मनीष भदौरिया। जर, जोरू और जमीन, यह तीन चीजें ऐसी हैं जिनके चलते मारपीट और हत्याएं की घटना आम हो गई है। ऐसा ही कुछ अमेठी जिले के गुलाबगंज गांव में देखने को मिला। आइए देखते हैं हमारी एक खास रिपोर्ट।
जमीन की कब्जेदारी को लेकर अधेड़ की हत्या, हत्या से ग्रामीणों में दिख रहा है आक्रोश। आक्रोशित ग्रामीणों ने बाइक को किया आग के हवाले। कई सालों से चल रहा था विवाद। जब जन्माष्टमी के दिन पूरे देश और प्रदेश में श्री कृष्ण के जन्म की तैयारियां की जा रही थी, तो उसी समय एक ऐसी अनहोनी हुई कि जिसकी किसी ने कल्पना भी ना की हो। भगवान के जन्म से पहले ही किसी की जीवन लीला को समाप्त कर दिया गया। जब इस हत्याकांड की खबर मृतक के घर वालों को हुई तो कोहराम मच गया। जानकारी के मुताबिक जिले में अक्सर ये मौत का खेल जमीनों के लिए होता ही रहता है। कभी कोई जमीन के खातिर अपनों की जान लेता है तो कभी परायों की।
दूर और सिद्धनाथ और उनके बच्चे और ये सुरेश, ये और रामनेवाज के चारों बच्चे, राजा राम के चारों दो बच्चे, सूरज आकाश ने मारा है।
सुनील, सुरेश, सागर,
रोज धमकी देते थे। हमारे पास अभी भी वीडियो है, कहो दिखा दूं।
रुपया छोड़ लीन साहेब कुछ नहीं करीन।
मेरे पास अभी वीडियो रखी है, वो वीडियो रोज धमकी देते थे कि जान से मार देंगे।
अमेठी जिले के तिलोई तहसील के मोहनगंज कोतवाली क्षेत्र के गुलाबगंज मजरे में राजा राम यादव और हौसला यादव के बीच लंबे समय से आबादी की जमीन के लिए कब्जेदारी को लेकर विवाद चल रहा था, जिसके चलते हौसला यादव की हत्या कर दी गई। जानकारी के मुताबिक हौसला के परिजनों ने राजा राम और उसके परिजनों पर हत्या का आरोप लगाया है और हत्या का आरोप लगाते हुए जमकर हंगामा किया है। हत्या से गुस्साए घर वालों और ग्रामीणों ने मिलकर एक बाइक को भी आग के हवाले कर दिया। वहीं परिजनों ने पुलिस पर भी लापरवाही का आरोप लगाया है।
थाना मोहनगंज अंतर्गत गुलाबगंज गांव में एक आबादी का जमीन को लेकर दो पक्ष के बीच में झगड़ा हुआ था, मारपीट हुआ था। इसमें एक हौसला प्रसाद यादव है, इनका उम्र लगभग पचपन साल है, इनका मृत्यु हो गया है। अभी परिवार के द्वारा ये तहरीर दिया जा रहा है। तहरीर तहरीर प्राप्त होने के बाद आगे की विधि कार्रवाई किया जाएगा।
आखिरकार सालों से चल रहे इस विवाद के चलते एक शख्स की जान चली गई। वारदात के बाद से गांव में तनाव का माहौल बना हुआ है। मौके पर मोहनगंज कोतवाली समेत जिले की कई थानों की पुलिस फोर्स मौजूद है और इस वारदात की सूचना पर पहुंचे पुलिस अधीक्षक इमरान जी ने ग्रामीणों और परिजनों को समझाते हुए कठोर कार्रवाई का भरोसा दिलाया है।
जिसके बाद परिजन शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजने के लिए राजी हुए। वहीं मामले में पुलिस अधीक्षक ने मोहनगंज कोतवाली प्रभारी निरीक्षक को कठोर कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पुलिस ने इस मामले का खुलासा करते हुए दोषी पाए जाने पर मोहनगंज कोतवाली प्रभारी ब्रजेश कुमार सिंह को लाइन हाजिर कर दिया है, जबकि हल्का में तैनात हेड कांस्टेबल मनोज कुमार और कांस्टेबल अंकित कुमार को निलंबित कर दिया गया है। अब इस मामले को मोहनगंज थाना अध्यक्ष का कार्यभार संभाल रहे इंस्पेक्टर ज्ञानचंद शुक्ला को सौंपा गया है।
फिलहाल इस कड़ी में बस इतना ही। आगे हम आपको अपराध जगत से जुड़े प्रदेश की तमाम खबरों से रूबरू कराते रहेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।